नमस्कार साथियों, भारतीय सैनिकों पर जो कायराना हमला हुआ है उसके बारे में शायद आप सभी को पता चल गया होगा। इस दुखद घड़ी में पूरा देश उन वीर शहीदों सैनिकों के परिवार के साथ है, जिन सैनिकों ने आज अपनी जान की शहादत दी है, जान दाव पर लगा दी और आज जो हुआ वो आप सभी ने देखा होगा। तो इसे मैं कहना चाहूँगा कि बहुत कायराना हरकत की है उन आतंकवादियों ने। तो साथियों, आपको पता होगा कि जम्मू कश्मीर के पुलवामा में जो सैनिक थे उनका काफिला जा रहा था, तो उस काफिले में जैश ए मोहम्मद आतंकवादी जो संगठन है उसका एक आतंकी गाड़ी लेके उस काफिले में आ जाता है और वहाँ पर एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है, जिसमें लगभग 42 के अराउंड, मतलब लगभग 42 हमारे भारतीय, हमारे वीर सैनिक शहीद हो जाते हैं। और अभी सुनने में आ रहा है कि उन शहीदों की संख्या बढ़ती जा रही है। तो बहुत दुख हो रहा है ये देख के कि हमारे भारतीय सैनिकों के साथ ये क्या हो रहा है। तो साथियों, सबसे पहले पूरा देश एक गुस्से में है कि देश में क्या हो रहा है। और ऐसा नहीं है, जो मर्द होता है वो सामने से लड़ता है और हमारे भारतीय सेना में वो दम है, वो सामने से जड़ से उखाड़ फेंकने में कायम है। जड़ से उखाड़ फेंक सकती है पाकिस्तान के उन आतंकवादियों को। लेकिन साथियों, जो ये कायराना हरकत हुई है बहुत गलत है। जो गीदड़ होते हैं वो पीछे से हमला करते हैं। तो बहुत दुख है उन भारतीय सैनिकों को दिल से सैल्यूट करता हूं जो जान की कुर्बानी लगाकर हमें बचाते हैं। बहुत दुख का माहौल है, बहुत दुख की घड़ी है। मेरे पास शब्द नहीं है कि how can explain my feeling. बस कहना चाहता हूं कि हमारे वीरों की ये कुर्बानी बेकार ना जाए। जो आतंकवादी हैं उनको जड़ से उखाड़ फेंके सरकार, क्योंकि मुझे पता है कि हमारे देश के वीरों में, सैनिकों में इतना दम है, अगर एक कुर्बानी देता है तो दस खड़े हैं देश को बचाने के लिए। भारत माता पर कोई आंच नहीं आएगी। तो जय हिंद, वंदे मातरम और उन सैनिकों के लिए जय हिंद।